The reign of Harshvardhan. दोस्तों, गुप्ता एम्पायर के बाद पूरा भारतवर्ष फिर से छोटे छोटे प्रदेशों में बंट गया था, लेकिन इसके बावजूद एक ऐसा विराट सम्राट हुआ जो पूरे उत्तर भारत में अपना साम्राज्य कायम करने में सफल हो गया और साथ ही साथ शिक्षा, साहित्य, धर्म और टॉलरेंस की प्रेरणा भी बना। प्रयाग और कन्नौज असेंबली जैसे बड़े आयोजन उन्हीं के काल में आयोजित किए गए। इस कारण उन्हें सकलोत्तरापथेश्वरा यानी कि लॉर्ड ऑफ द नॉर्थ भी कहा जाता है। ये सम्राट कौन थे? दोस्तों, ये थे पुष्यभूति वंश के महान शासक शिलादित्य हर्षवर्धन, जिनकी आज हम बात करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं पॉलिटिकल हिस्ट्री से। पॉलिटिकल हिस्ट्री साल है 600 एडी का। हर्षवर्धन 10 साल के हो चुके थे। उनके पिता एवं प्रतापी राजा प्रभाकर वर्धना थानेश्वर, जो कि प्रेजेंट डे हरियाणा रीजन के अराउंड था, उसके राजा थे। वे बेहद सूझबूझ से पुष्यभूति वंश के साम्राज्य को विदेशी खतरों से प्रोटेक्ट कर रहे थे। पर 605 एडी में उनके पिता प्रभाकर वर्धना अनटाइमली गुजर जाते हैं और उनकी माता यशोमती सती हो जाती हैं। इस मुश्किल घड़ी में हर्षवर्धन के मामा और चीफ मिनिस्टर भांडी हर्षवर्धन के बड़े भाई राज्यवर्धन को राज सिंहासन पर बैठने के लिए मना लेते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हम थानेश्वर की जियोग्राफी समझ लेते हैं। थानेश्वर आज के हरियाणा राज्य में लोकेटेड था। इसके ईस्ट में कान्यकुब्ज या कन्नौज था, जहां मुखारी वंश के ग्रहवर्मन का शासन था। वेस्ट में वल्लभी था, जहां मैत्रका वंश के ध्रुवसेना टू का राज था। नॉर्थ में कश्मीर था और साउथ एंड साउथ वेस्ट में मालवा, जहां देवगुप्ता का शासन था। और गौड़ यानी बंगाल के राजा थे शशांक, जो देवगुप्ता के दोस्त थे। इसके अलावा फार ईस्ट में कामरूप यानी असम में भास्कर वर्मन का शासन था। थानेश्वर राज्य के इन्फ्लुएंस को बढ़ाने के लिए हर्षवर्धन के पिता प्रभाकर वर्धन अपनी बेटी राज्यश्री की शादी कन्नौज के राजा ग्रहवर्मन के साथ करवा देते हैं। इस मैट्रिमोनियल अलायंस से थानेश्वर राज्य की प्रतिष्ठा पूरे उत्तर भारत में काफी बढ़ जाती है। परंतु प्रभाकर वर्धना की मृत्यु के बाद मालवा के राजा देवगुप्ता कन्नौज पर आक्रमण कर देते हैं। बड़ी क्रूरता से वो ग्रहवर्मन को मार देते हैं और राज्यश्री को बंदी बना लेते हैं। बदला लेने के लिए राज्यवर्धन मालवा पर एक बड़ी सेना के साथ हमला कर देते हैं और देवगुप्ता को हराकर राज्यश्री को छुड़ा लेते हैं।
राज्यवर्धन की विशाल सेना देखकर गौड़ यानी बंगाल का शासक शशांक समझ जाते हैं कि राज्यवर्धन को सीधी लड़ाई में हराना नामुमकिन है, इसलिए वो छल का सहारा लेकर राज्यवर्धन को मार देते हैं। इसके बाद राइज होता है राज्यवर्धन के छोटे भाई हर्षवर्धन का। आइए देखते हैं। Rise of Harshavardhana. Rajyavardhan की अचानक हुई मृत्यु से हर्षवर्धन बहुत छोटी उम्र में अकेले पड़ जाते हैं। पर भांडी मामा को पता था कि हर्षवर्धन अपने भैया से कहीं अधिक कुशल, पराक्रमी और चतुर राजा बन सकते हैं। इसलिए भांडी मामा हर्षवर्धन को ललकारते हुए कहते हैं कि यह वक्त आँसू बहाने का नहीं, बल्कि शत्रुओं का खून बहाने का है। हर्षवर्धन सबसे पहले अपनी बहन को विंध्याचल के जंगल में सती होने से रोक लेते हैं और फिर शुरू होता है शिव भक्त हर्षवर्धन की लड़ाई और जीत का सिलसिला। उनके एक लाख सैनिक और साठ हज़ार हाथी की विशाल सेना के सामने कोई राजा टिक नहीं पा रहा था। राज्यवर्धन को छल से मारने वाले शशांक भी हर्षवर्धन की सेना को देखकर कन्नौज से पीछे हट जाते हैं। इसके बाद हर्षवर्धन कन्नौज को न केवल अपने राज्य में मर्ज कर लेते हैं, बल्कि अपनी कैपिटल थानेश्वर से कन्नौज शिफ्ट कर देते हैं। शशांक के छल का बदला लेने के लिए हर्षवर्धन भी शतरंज की चाल चलते हैं। पहले वो कामरूप यानी आसाम के राजा भास्कर वर्मन से एक मैत्री संधि कर लेते हैं, फिर गौड़ पर दो तरफा आक्रमण कर देते हैं। शशांक जैसे तैसे अपनी जान बचाकर कहीं दूर जंगल में भाग जाता है। कुछ सालों बाद उसकी मृत्यु हो जाती है और पूरा गौड़ साम्राज्य हर्षवर्धन के अधीन हो जाता है। वेस्ट में वल्लभी के राजा और पुलकेशिन टू के मित्र ध्रुवसेना टू को भी हार माननी ही पड़ती है। पर बफर स्टेट मेंटेन करने के लिए हर्षवर्धन वल्लभी को पूरी तरह एनेक्स करने के बजाय ध्रुवसेना टू को वापस गद्दी पर बैठा देते हैं। ये हर्षवर्धन की बड़ी जीत होने के साथ साथ उनकी बेहतरीन स्टेट क्राफ्ट का नमूना भी था। इस तरह ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ, साउथ सब तरफ़ हर्षवर्धन अपना विजय परचम लहरा देते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप उत्तर में हिमालय, दक्षिण में नर्मदा, दक्षिण पश्चिम में अरब सागर, दक्षिण पूरब में बंगाल की खाड़ी और पूरब में ब्रह्मपुत्र घाटी तक उनका साम्राज्य फैल जाता है। लड़ाई, जीत और सूझबूझ से हर्षवर्धन सकलोत्तरापथेश्वर यानी लॉर्ड ऑफ़ द नॉर्थ की ख्याति पा लेते हैं। उनके विजय रथ को एकमात्र झटका नर्मदा पार करने पर चालुक्य शासक पुलकेशन टू द्वारा लगता है, जिसका एविडेंस हमें आईहोल इंस्क्रिप्शन में देखने को मिलता है। आइए जानते हैं इसके बारे में।
आईहोल इंस्क्रिप्शन। हर्षवर्धन और पुलकेशन टू के बीच हुई महान लड़ाई का वर्णन पुलकेशन टू के राजकवि रवि कृति द्वारा लिखे आईहोल इंस्क्रिप्शन में देखा जा सकता है। आईहोल इंस्क्रिप्शंस संस्कृत लैंग्वेज में होने के बावजूद कन्नड़ा स्क्रिप्ट में लिखा गया है। इंस्क्रिप्शन के अनुसार पुलकेशन टू ने हर्षवर्धन के अलावा कई और साउथ इंडियन किंग्स को भी हरा दिया था। उन्होंने अपनी राजधानी आईहोल से बदलकर बदामी कर दी थी। इस इंस्क्रिप्शन में कालिदास का भी मेंशन है। पुलकेशन टू के बेहतरीन डिफेंस से हर्षवर्धन दक्षिण पथ फतेह करने का इरादा छोड़ देते हैं और अपना सारा ध्यान उत्तर भारत को कंसोलिडेट करने में लगा देते हैं। आगे चलकर हर्षवर्धन 40 साल से भी ज़्यादा रूल करते हैं, पर lack of powerful successor, Prayag assembly के समय सारा खजाना खाली कर देने की प्रथा और डिक्लाइनिंग ट्रेड एंड कॉमर्स के कारण हर्षवर्धन के बाद उनका एम्पायर टिक नहीं पाता और नॉर्थ इंडिया में फिर से इंस्टेबिलिटी आ जाती है। दोस्तों, हर्षवर्धन की सफलता में उनके एफिशिएंट एडमिनिस्ट्रेशन का बड़ा रोल था, इसलिए आइए अब हम उनका एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम देख लेते हैं। एडमिनिस्ट्रेशन अंडर हर्षा। हर्षवर्धन ने मौर्य और गुप्ता काल से इंस्पिरेशन लेकर कई एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स किए। यही कारण था कि वे लगभग 40 साल तक शासन कर पाए थे, पर गुप्ताज के कंपैरिजन में उनका एडमिनिस्ट्रेशन ज़्यादा डिसेंट्रलाइज्ड और फ्यूडल एलिमेंट से भरा हुआ था। राजगद्दी संभालने के बाद वो अपनी राजधानी थानेश्वर से बदलकर कन्नौज कर देते हैं। इससे कुछ ही सालों में कन्नौज पूरे उत्तर भारत का ध्रुव तारा बन जाता है। राजकवि बाण भट्ट द्वारा लिखित राजा खुद अपनी सेना के कमांडर इन चीफ भी होते थे। हर्षवर्धन ने महाराजाधिराज, परम भट्टराका, परम महेश्वरा जैसे टाइटल भी लिए थे। वे एक उदार राजा थे और खुद पर्सनली प्रशासन की गतिविधियों पर नज़र रखते थे। राजा को सलाह देने के लिए एक मंत्री परिषद भी होता था, जिसको चीफ मिनिस्टर हेड करते थे। अवंती नाम के अधिकारी वॉर एंड पीस डिपार्टमेंट देखते थे। सिंहनाद मिलिट्री हेड होते थे। स्कंद गुप्ता हाथी दस्ते के हेड होते थे और सिविल एडमिनिस्ट्रेशन के प्रमुख को सामंत महाराज बुलाया जाता था। पूरे साम्राज्य को प्रदेशों में बांटा गया था, जिसे भुक्ति बोला जाता था। भुक्ति का विभाजन विषयाज यानी जिलों में किया गया था। गाँव प्रशासन की सबसे छोटी यूनिट हुआ करती थी। लोगों पर मिनिमम टैक्स बर्डन रखा गया था और गुड गवर्नेंस से एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस को कंट्रोल किया गया था। लैंड रेवेन्यू, जिसे भाग बोला जाता था, साम्राज्य का प्रमुख आय स्रोत था। ये उपज का वन सिक्स्थ भाग होता था और फ़सल के रूप में ही दिया जाता था। सेल्स टैक्स और टोल टैक्स आय के अन्य स्रोत हुआ करते थे। इसके अलावा छोटे छोटे राजा और फ्यूडेटरीज भी एम्परर को ट्रिब्यूट दिया करते थे।
लॉ एंड ऑर्डर अच्छा था, परंतु उसमें कुछ कमियाँ भी थीं। उदाहरण स्वरूप, सफ़र के दौरान कई बार खुद हुएन सांग के साथ रॉबरी की घटना हुई थी। बड़े अधिकारियों को पैसे के बदले ज़मीन दी जाती थी। इसके कारण हर्षवर्धन काल में फ्यूडलिज्म को बहुत बढ़ावा मिला। एफिशिएंट एडमिनिस्ट्रेशन के अलावा हर्षवर्धन की सफलता का श्रेय उनकी विशाल और प्रशिक्षित आर्मी को भी जाता है। चलिए जानते हैं। आर्मी हुएन सैंग के अनुसार उनकी सेना में साठ हज़ार हाथी, पचास हज़ार घुड़सवार और एक लाख थल सेना हुआ करती थी। इतनी बड़ी सेना को मेंटेन करने के लिए हर्षवर्धन ने कई फ्यूडेटरीज को लैंड ग्रांट्स दिए। एडमिनिस्ट्रेशन और आर्मी की खूबियाँ तो हमने देख ली, पर सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन पर डिस्कशन किए बिना आज की चर्चा अधूरी रह जाएगी। आइए पहले देखते हैं हर्षवर्धन एम्पायर की सोशल लाइफ को। सोशल लाइफ हर्षवर्धन के समय में वर्ण सिस्टम पूरी तरह से मॉडिफाई हो गया था। वर्ण सिस्टम के अंदर Caste System इंपेरिकल रियलिटी बन गया था। जन्म के आधार पर विभिन्न जातियों में सदस्यता मिलती थी और इसे जन्म के बाद बदला नहीं जा सकता था। इंटरकास्ट डाइनिंग और मैरिज प्रोहिबिटेड था, जिसके लिए कठोर दंड का प्रावधान था। अनटचेबिलिटी बड़ा रूप ले चुका था। इस समय महिलाओं की स्थिति में गुप्ता काल जैसी ही गिरावट देखने को मिलती है। सती प्रथा ने विराट रूप ले लिया था। हर्षवर्धन अपनी माता यशोमती को तो नहीं, पर किसी प्रकार अपनी बहन राज्यश्री को सती होने से बचा लेते हैं। परंतु ऊँची जाति की महिलाओं के लिए नॉर्मल केसेस में यह पॉसिबल नहीं था। पर्दा प्रथा की शुरुआत नहीं हुई थी, पर महिलाओं के स्वतंत्र घूमने पर ढेर सारे प्रतिबंध थे। लेकिन पशुओं के साथ अच्छा व्यवहार करने का निर्देश स्वयं महाराजा हर्षवर्धन की तरफ़ से दिया गया था। किसी भी जानवर को मारना बड़ा अपराध था। Local population simple and moral living में विश्वास रखती थी। सोसाइटी के बाद अब हम हर्षवर्धन एम्पायर की इकोनॉमी पर भी चर्चा कर लेते हैं। Economy under Harsha. Women की कंडीशन डिटीरियोरेट होने के साथ साथ हर्षा काल में ट्रेड एंड कॉमर्स में भी डिक्लाइन हुआ था। इस कारण से हर्षवर्धन ने गुप्ताज के कंपैरिजन में बहुत कम कॉइन्स इशू किए। पैसे की जगह लैंड ग्रांट्स दिया जाता था, जिससे हर्षा पीरियड में फ्यूडल इकोनॉमी को बहुत बढ़ावा मिला था। एक्सकेवेशन में मिले कॉपर प्लेट्स इसकी गवाही देते हैं। कन्नौज, प्रयाग यानी इलाहाबाद और बनारस हर्षा साम्राज्य के बड़े शहरों में गिने जाते थे। इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी के साथ साथ हर्षा काल रिलीजियस टॉलरेंस के लिए भी याद किया जाता था। आइए देखते हैं। रिलीजियस टॉलरेंस, हिंदुइज्म, बुद्धिज्म और जैनिज्म हर्षा काल में पॉपुलर रिलीजन्स हुआ करते थे।
प्रयाग, जिसे आज प्रयागराज कहा जाता है, और बनारस हिंदू धर्म के प्रमुख केंद्र हुआ करते थे। वहीं महायान बौद्ध धर्म के सबसे बड़े सेक्ट के रूप में उभर कर आया था। हर्षवर्धन मूलतः शिव भक्त यानी शैवाइट थे, परंतु ह्यून सैंग के अनुसार वो एक कन्विंस्ड महायान बुद्धिस्ट भी थे। उन्होंने गंगा नदी के किनारे कई बुद्धिस्ट स्तूपा बनवाए थे। कुछ अकाउंट्स के अनुसार एक स्तूपा तो 100 फीट ऊँचा था, पर वे पूरी तरह से बुद्धिज्म में कन्वर्ट हुए थे या नहीं, ये अभी भी डिबेट का विषय है। सम्राट Ashoka की तरह उन्होंने भी जीव हत्या पर प्रतिबंध लगा दिया था। पुअर और डेस्टिट्यूट के लिए मुफ़्त खाने और दवाइयों की व्यवस्था की गई थी। इसके अलावा वे दिल खोलकर चैरिटी भी किया करते थे। उनकी दान प्रवृत्ति के सबसे बड़े प्रमाण प्रयाग असेंबली और कन्नौज असेंबली का आयोजन थे। चलिए पहले जानते हैं प्रयाग असेंबली के बारे में। प्रयाग असेंबली। हर्षवर्धन हर पाँच वर्ष पर प्रयाग में एक ग्रैंड धार्मिक सम्मेलन का आयोजन करते थे, जिसमें सभी धर्मों के स्कॉलर्स को इनविटेशन भेजा जाता था। कई शास्त्रार्थ या डिबेट्स का आयोजन किया जाता था और सभी स्कॉलर्स को ढेर सारा धन दिया जाता था। पाँच साल के अंत में जो भी खजाने में बचा होता था, सब दान कर दिया जाता था। प्रयाग असेंबली के बाद अब हम कन्नौज असेंबली के बारे में भी जान लेते हैं। कन्नौज असेंबली। ह्यूएन सैंग ने हर्षवर्धन के राज में लगभग आठ साल बिताए थे। हर्षवर्धन ह्यूएन सैंग से इतने प्रभावित हो गए थे कि उन्होंने उनके सम्मान में अलग से 643 एडी में कन्नौज असेंबली का आयोजन कर ढेर सारा दान दिया। इस असेंबली का मुख्य उद्देश्य महायान बुद्धिज्म को पॉपुलराइज करना था। कुछ स्कॉलर्स का मानना है कि ये एक्सट्रीम दान प्रथा उनके एम्पायर के डिक्लाइन का इंपॉर्टेंट कारण बनी थी। दान पुण्य के अलावा हर्षवर्धन एक महान स्कॉलर भी थे। उनके रेन में लर्निंग और लिटरेचर में बहुत तरक्की हुई थी। पहले बात करते हैं लिटरेचर की। लिटरेचर। हर्षवर्धन खुद तीन संस्कृत प्लेज रत्नावली, प्रियदर्शिका और नागानंद के ऑथर थे। उनके समय की बाण भट्ट की रचनाएँ आज भी फ़ेमस हैं। बाण भट्ट हर्ष के राजकवि थे, जिन्होंने कादंबरी और हर्षचरिता जैसी प्रसिद्ध पुस्तकें लिखी थीं। हर्षचरिता जहाँ हर्षवर्धन की अर्ली लाइफ के बारे में बताता है, वहीं कादंबरी में दो प्रेमियों की ट्रेजिक लव स्टोरी डिस्क्राइब की गई है। ये थी लिटरेचर की बात, लेकिन लर्निंग के क्षेत्र में नालंदा यूनिवर्सिटी को कैसे भुलाया जा सकता है? नालंदा यूनिवर्सिटी लिटरेरी प्राउस के साथ साथ गुप्त काल में स्थापित नालंदा यूनिवर्सिटी हर्षवर्धन के समय में अपने पीक पर पहुँच गया था।
देश विदेश से हजारों स्टूडेंट्स यहां शिक्षा लेने आते थे। ह्यूएन सैंग भी यहां पर कुछ समय के लिए स्टूडेंट रहे थे। नालंदा यूनिवर्सिटी के इंपैक्ट को देखते हुए हर्षवर्धन ने 100 गांव की जमीन यूनिवर्सिटी के मेंटेनेंस के लिए दान में दी थी। 1202 एडी में बख्तियार खलजी ने अपनी मिलिट्री एक्सपीडिशन में नालंदा यूनिवर्सिटी को आग लगवा दी थी। कहा जाता है कि यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी में इतनी किताबें थीं कि तीन महीने तक आग जलती रही। बख्तियार खलजी ने कई बुद्धिस्ट मंक्स को भी मरवा दिया था, जिससे भारत में बुद्धिज्म को बहुत हानि हुई। हर्षवर्धन की पॉपुलैरिटी के साथ-साथ उनको लेकर कुछ कंट्रोवर्सीज भी रही हैं। आइए देखते हैं। कंट्रोवर्सीज। पहली कंट्रोवर्सी हर्षवर्धन के वर्ण को लेकर है। कुछ हिस्टोरियंस के अनुसार पुष्यभूति डायनेस्टी वैश्य वर्ण से संबंध रखती थी, परंतु कुछ दूसरे हिस्टोरियंस उन्हें क्षत्रिय वर्ण का भी बताते हैं। दूसरी कंट्रोवर्सी उन्हें last great Hindu emperor of India बोलने पर रही है। कुछ स्कॉलर्स का मानना है कि वे न तो स्टॉन्च हिंदू थे और न ही उन्होंने पूरे भारत पर राज किया था, तो फिर उन्हें last great Hindu emperor of India कैसे कहा जा सकता है? उनकी अथॉरिटी नॉर्थ इंडिया तक ही सीमित थी, जिसमें कश्मीर शामिल नहीं था, और उनके बाद भी राजपूत, विजयनगर और मराठा जैसे कई ग्रेट हिंदू किंगडम्स राइज हुए थे। पर इन सारी कंट्रोवर्सीज के बावजूद हर्षवर्धन अपने religious tolerance, animal welfare policies, donations और लॉर्ड ऑफ द नॉर्थ के नाम से हमेशा याद रखे जाएंगे।